Hey everyone, welcome back to your own channel the financial literacy. मैं हूं आपके दोस्त राधी। सो इस वीडियो में आपका जो मोस्ट डिमांडेड जो टॉपिक था India Vix, उसके बारे में हम समझने वाले हैं और ऐसे ऐसे फैक्ट्स हम India Vix के बारे में समझेंगे कि ऑप्शन बायर उसे कहाँ यूज़ करता है, ऑप्शन सेलर उसे कहाँ यूज़ करता है। इवन अगर आप Option Buying नहीं करते हो, Option Selling नहीं करते हो और अगर आपको स्टॉक्स में सिर्फ इन्वेस्टमेंट करनी है तो India Vix का क्या एक रोल है जो वो प्ले करता है। So let's begin with our amazing facts. सबसे पहले इस टाइम पर जो India Vix चल रहा है, when I am making this video the India VIX is at 21.71 and कभी भी India Vix अगर 20 से ज़्यादा होता है and it is higher than 20, that means वो थोड़ा रिस्कियर साइड में जा रहा है, ठीक है। और India Vix का 20 से ज़्यादा होना एक वोलेटिलिटी जो है वो यहाँ पर दिखाता है, ठीक है। अभी हम इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर रीड करते हैं तो you will understand this. India VIX का ओवरऑल मतलब होता है, इंडिया अगर हम यहाँ से हटा दें तो विक्स का मतलब होता है, वी से मतलब होता है वोलेटिलिटी, आई एक्स से मतलब होता है इंडेक्स। That means वो इंडेक्स यहाँ पर वोलेटिलिटी इंडेक्स, that means वो यहाँ पर ये वो टूल है जो हमें पूरी तरीके से वोलेटिलिटी जो है मार्केट में वो दिखाता है। Now the important thing is कि हमें ये तो पता चल जाता है कि इसका मतलब वोलेटिलिटी इंडेक्स है, बट हमें ये नहीं पता actual what is the meaning of volatility, ठीक है। तो वोलेटिलिटी का जो सीधा सीधा मतलब होता है वो होता है a tendency to change quickly and unpredictably, ठीक है। क्विकली चेंज होना एंड अनप्रिडिक्टेबली चेंज होना, that means the volatility. That means अगर मार्केट चल रही है, ठीक है, और उसका मतलब आपको नहीं समझ में आ रहा कि किस टाइम पर काफ़ी अच्छी अच्छी कैंडल्स एक अपसाइड डायरेक्शन में जा रही है, काफ़ी अच्छी अच्छी कैंडल्स डाउन साइड डायरेक्शन में जा रही है, मार्केट ना सपोर्ट अपना मेंटेन कर पा रही है ना रेसिस्टेंस मेंटेन कर पा रही है एंड थोड़ा सा वोलेटाइल हो रही है, ठीक है। एंड क्विकली क्विकली अगर आप देखोगे मार्केट में चेंजेस आ रहे हैं तो वो यहाँ पर पूरी तरीके से हमारा वोलेटिलिटी जो है वो मार्केट में दिखाता है। सो, इस चीज़ को समझने के लिए अगर हम ये वाली चीज़ चार्ट पर जाकर ना समझे और ये हम जो है मार्केट में एक एक टूल से समझे, जैसे हम आर एस आई यूज़ करते हैं, एम एस सी डी यूज़ करते हैं एंड बहुत सारी ई एम एज है हम यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं? ताकि मार्केट में एक स्ट्रेंथ जो है या वीकनेस जो है वो हमें मार्केट की पता चल जाए, इसलिए हम उनको यूज़ करते हैं। सो सेम चीज़ है अपसाइड और डायरेक्ट डाउन साइड का जो डायरेक्शन हम पकड़ने के लिए वो टूल्स यूज़ करते हैं, हम India Vix यूज़ करते हैं कि हमें पता चले कि कितना ज़्यादा प्राइस वॉलेटाइल है, ठीक है। इस टाइम पे क्या Option Buying ठीक है, क्या Option Selling ठीक है और क्या Portfolio इस टाइम पे बनाना चाहिए या नहीं, तो उसके लिए हमारा India Vix है। अब ना India Vix के India Vix जब भी कुछ इवेंट्स होते हैं और मार्केट में जैसे इलेक्शन हो गया, लोकसभा के इलेक्शन हो गया, ठीक है, इस टाइप के इलेक्शन के टाइम पे, इवेंट के टाइम पे मार्केट में बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी होती है और इसीलिए India Vix जो है वो एकदम से बढ़ जाता है।
क्योंकि वो वोलेटिलिटी एंड अनसर्टेनिटी दिखा रहा है। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो इससे ही रिलेटेड यहाँ पर हमारे पास न्यूज़ है वो ये है कि जब 2014 में लोकसभा का इलेक्शन हुआ तो इंडिया विक्स हमारा अराउंड अगर आप देखोगे 38 था, एंड जब 2019 में हुआ तो इंडिया विक्स हमारा 28 था। That means 38 जब 2014 के इलेक्शन थे तब तो बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी थी, तो उस टाइम पे इंडिया विक्स भी हमारा 38 पे था एंड 20 से ऑलमोस्ट डबल हो गया था, तो बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी थी। एंड 2019 के टाइम पर 28 था। एंड अगर आप अभी देखोगे तो अभी भी मार्केट में अनसर्टेनिटी बनी हुई है, इसलिए वो 21 है, ठीक है। सो ये हमारा एक रीजन है कि इवेंट के टाइम पे हमेशा इंडिया विक्स बढ़ जाता है, लेकिन इसकी वजह से क्योंकि इंडिया विक्स बढ़ता है तो इसकी वजह से हमारे Option Buying, Option Selling और जो Portfolio हम बनाते हैं उस पर इम्पैक्ट आता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऑप्शंस पे क्या इम्पैक्ट आता है अगर इंडिया विक्स हमारा लो होता है तो। So if the VIX is rising the demand for option is increasing. Simple simple सा क्या मतलब है यहाँ पर, जैसे जैसे विक्स हमारा बढ़ता है, अभी 21 है, देन 22 होगा, 23 होगा, जैसे जैसे हमारा विक्स बढ़ेगा उसी टाइम पे हमारे जो प्रीमियम्स है उनका प्राइस बढ़ेगा। नॉर्मली जो प्रीमियम्स आपको 200, 250, 300 के होंगे वो आपको 600, 500, 700 में मिलेंगे। तो जब इंडिया विक्स बढ़ रहा होता है, 20 के बाद चला जाता है, तो उस टाइम पर Option Buying हम थोड़ा कम कर देते हैं। एंड इसीलिए अगर आप जाके देखोगे भी टेलीग्राम पे भी हमारा ग्रुप है, मैं बहुत बार बोलती हूँ कि आज Option Buying हमें थोड़ा सा कम क्वांटिटी के साथ करना है, अपनी पोजीशन जो है वो मैनेज करके चलनी है इस टाइम पे, क्योंकि इंडिया विक्स 20 के बाद है। अब now your question arises कि अगर हमारा इंडिया विक्स इस टाइम पे जो है 21 चल रहा है तो what is the right time, फिर हम करें कब, हम जो अपना Option Buying है उस टाइम पे फिर हम करें कब। तो उसका सिंपल सा मतलब है कि आप 12 टू 16 जब इंडिया विक्स होता है उस टाइम पे जो हमारे प्रीमियम्स के प्राइजेस होते हैं वो सही मिल रहे होते हैं हमें। That means हमें जो अगर आप ये देखोगे फॉर एग्जांपल आपको एक प्रीमियम जो है वो 200 का मिला, मोमेंटम आया तो वो 220 गया, अदरवाइज आपका एसएल आया एंड उसके बाद आप निकल गए। लेकिन जब इंडिया विक्स हाई होता है ना, यही 200 का जो प्रीमियम आपको 400 रुपए में मिल रहा होता है। एंड उस टाइम पे अगर मार्केट में मोमेंटम नहीं आया, क्योंकि अनसर्टेनिटी तो पहले से बनी हुई है हाई इंडेक्स की वजह से, अगर मोमेंटम नहीं आया और इस टाइम पे मार्केट थोड़ा पोज ले लिया मार्केट ने आपका बाय करते ही, तो उस टाइम पे अगर मार्केट आपके डायरेक्शन में भी नहीं गई, मान लो आपने सी लिया था तो आपके डायरेक्शन में नहीं गई, तो जो प्रीमियम है वो मेल्ट बहुत जल्दी होता है, तो ये आपको जल्दी से 350 दिखेगा, 360 दिखेगा, ऐसा दिखने लग जाता है। इसलिए हाई जब इंडिया विक्स होता है उस टाइम पे Option Buying थोड़ा सा रिस्की हो जाता है। Now the important thing and second important जो यहाँ पर है फॉर द ऑप्शन सेलर्स। देखो ऑप्शन सेलर्स के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है, उनको चाहिए उनका मेल्ट हुआ प्रीमियम। फॉर एग्जांपल अगर 500 का प्रीमियम है, उन्होंने यहाँ पे बेचा तो वो अपना 200 पे बुक करेंगे, 100 पे बुक करेंगे, 20 पे बुक करेंगे, 30 पे बुक करेंगे, जितने पर भी बुक करेंगे, ठीक है, वो ऑप्शन सेलर्स हो जो जो पोजिशनली बुक करते हैं। अगर आप इंट्राडे में Option Selling करो तो आप कुछ पॉइंट्स लोगे, ट्वेंटी पॉइंट्स लोगे, थर्टी पॉइंट्स लोगे, फोर फिफ्टी पे बुक कर लोगे, ठीक है। अब क्योंकि हम यहाँ पर Option Selling करो तो पहले सेल करोगे, नीचे बाय करोगे, तो the thing is कि जिस, जि, ऑप्शन सेलर्स जो है वो फायदा उठाता है हाई प्रीमियम्स का। That means जब India Vix ट्वेंटी को क्रॉस कर जाए, उस टाइम पर ट्वेंटी से ज़्यादा चला जाए, तो उस टाइम पर हमें प्रेफरेबली Option Selling करना चाहिए। अब जब ट्वेंटी से ज़्यादा India Vix यहाँ पर जाता है तो ऑप्शन सेलर जो है उनको यहाँ पर फायदा होता है, लेकिन Option Selling का भी लिमिट है। ऐसा नहीं कि ट्वेंटी से ज़्यादा जा रहा है, फोर्टी चला गया, फिफ्टी चला गया तो Option Selling करो, नहीं, ट्वेंटी से लेकर थर्टी के बीच में अच्छे प्रीमियम्स होते हैं, यहाँ पर करना चाहिए। बट जैसे ही ट्वेंटी फाइव थर्टी को क्रॉस करके और भी ज़्यादा India Vix बढ़ जाए तो बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है। उस टाइम पर आपको जो है ना Option Buying में इस टाइम पर एंट्री करनी है, ना Option Selling में इस टाइम पर एंट्री करनी है। You can convert into the stocks और आप जाओ और अपने स्टॉक्स में देखो। अब now second important thing is, यहाँ पर हमारा ऑप्शन बायर जो है वो कवर हो गया, ऑप्शन सेलर जो है वो कवर हो गया। नाउ दोस्त जो स्विंग ट्रेडर्स हैं, जो स्विंग ट्रेडर हैं, जो पोजिशनली उठाते हैं स्टॉक्स को, जो पोजिशनल ट्रेड कर रहे हैं वो, ठीक है। अब इनके लिए सबसे अच्छा चीज़ क्या होती है, जब भी India Vix ट्वेंटी को क्रॉस कर जाता है तब वो अपना एक अच्छा Portfolio बना सकता है। I have added one statement here, अगर आप यहाँ पर देखोगे, when India VIX value peaks, जब वो हाई पर होता है, portfolio and mutual fund managers, that means उस टाइम पर जो हमारे Portfolio मैनेजर होते हैं, म्यूचुअल फंड मैनेजर होते हैं, increase their exposure in high beta portfolios. तो उस टाइम पे वो सबसे ज़्यादा बाइंग जो है वो हाई बीटा पोर्टफोलियोज में करते हैं। हाई बीटा पोर्टफोलियोज का क्या मतलब होता है? This is a common term, high beta portfolio. इसका क्या मतलब होता है? देखो, हाई बीटा का मतलब होता है मोर रिस्कियर, ठीक है। हाई बीटा का मतलब जिसमें रिस्क ज्यादा होता है, एंड Portfolio तो जो आप बनाते हो, तो जिस Portfolio में ज्यादा रिस्क होता है वो उधर ज्यादा शिफ्ट होता है। That means वो सबसे ज्यादा रिस्क किसमें हो गया। अब the important thing is कि जो हमारे अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं, जो वैल्यूड स्टॉक्स हैं, जैसे रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, ठीक है। अब इनके अलावा बहुत सारे हमारे और भी वैल्यूड स्टॉक्स हैं, उधर हमारा जो रिस्क होता है वो इतना नहीं होता, बट हमारा रिस्क कहाँ पर होता है, स्मॉल कैप जो कंपनीज होती है, हमारी मिड कैप जो कंपनीज होती है, उधर हमारा जो रिस्क होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। सो that means जो हमारे Portfolio मैनेजर्स होते हैं, म्यूचुअल फंड Portfolio मैनेजर्स होते हैं, उस टाइम पर वो small cap and mid cap जो इन सारी कंपनीज होती है, हाई बीटा Portfolio वाली जो कंपनीज होती है, उधर शिफ्ट होता है जब हमारा हाई इंडेक्स जो हमारा विक्स होता है वो हाई पर होता है। सो, ये कुछ टर्म्स है जो आपको India Vix के साथ अपने Option Buying, अपने Option Selling एंड जब आप अपना Portfolio बनाओ तब आपको इस तरीके से India Vix जो है वो यूज करना चाहिए। एंड इस टाइम पर जो India Vix है वो ट्वेंटी वन है, that means हमें अपना Option Buying थोड़ा सा कम करके एंड मोर टू ओवर यहाँ पर हमें थोड़ा सा Portfolio मेकिंग के साइड पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, ठीक है। सो, uh, बाकी it depends on the पूरा कंप्लीटली इलेक्शन, जैसे ये इलेक्शन ओवर होगा और उसका रिजल्ट आएगा, India Vix भी हमें यहाँ से अपने uh, एक सही स्क्वीज होते हुए दिखेगा एंड मार्केट में एक मोमेंटम मिलेगा। लास्ट में जाते हुए जस्ट One difference I want to clarify here, जो वोलेटिलिटी होती है और जो ट्रेंड होता है वो दोनों ही ऑपोजिट वर्क करते हैं। अगर मार्केट वोलेटाइल है, वोलेटाइल का मतलब होता है मार्केट में, अ, जो मोमेंटम है वो नहीं समझ में आ रहा है मार्केट में, that means उस टाइम पे मार्केट में ट्रेंड नहीं है। तो मेनली जो आपकी स्ट्रेटजीज है, जो आप ट्रेंड पकड़ने वाली स्ट्रेटजीज है, वो यहाँ पर काम नहीं करेगी। बट अगर मार्केट में इस तरीके से करके आप देख रहे हो कि ट्रेंड होता है, तो जिस टाइम पे मार्केट में ट्रेंड होता है उस टाइम पे मार्केट में वॉलेटिलिटी कम होती है और उस टाइम पर जो आपका इंडिया विक्स है वो भी आपको कम मिलेगा, वो आपको अराउंड थर्टीन मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा, यहाँ तक हो सकता है। लेकिन इंडिया विक्स का जो, अ, पूरा अगर आप देखोगे अमाउंट, जो आप यूनिट यहाँ पर देखोगे वो कम हो जाएगी। सो, इसीलिए जो ट्रेंड और जो वॉलेटिलिटी होता है वो ऑपोजिट होता है। So when India VIX rises तो उस टाइम पे वॉलेटिलिटी बढ़ती है, आपका वहाँ पर ऑप्शंस के साइड कम ध्यान होना चाहिए, Portfolio मेकिंग में ज़्यादा होना चाहिए। एंड जब हमारा इंडिया विक्स थोड़ा स्क्वीज हो जाता है, कम हो जाता है, थर्टीन टू सिक्सटीन हो जाता है, उस टाइम पे आप अपना Option Selling अच्छे से कर सकते हो, क्योंकि उस टाइम पे ट्रेंडिंग जो मार्केट होती है वो शुरू हो जाती है। सो I hope कि जो पूरी क्लैरिटी थी इस इंडिया विक्स के बारे में आपको मिल गई होगी। I hope you have like the video. आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Do subscribe the channel, do share this video with all your loved ones. With this thank you so much. Be professional trader and happyfinancialliteracy.